दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव के अंदर कांग्रेस पार्टी की हार के बाद में तमाम प्रकार के मंथन का दौर लगातार जारी है। हालांकि सूबे के जो वजीर हैं, हरियाणा के परिवहन और पावर मिनिस्टर अनिल विज, इन्होंने तो आज इस पर एक ऐसा तंज कस दिया, इसको लेकर ऐसी चुटकी ली कि एक बार की आप सोच में भी पड़ सकते हैं और आप मुस्कुरा भी सकते हैं। अनिल विज ने कह दिया कि किसी की मौत पर भी मातम तेरह दिन का होता है, तो कांग्रेस को तो ज़्यादा दिन हो गए हैं। खैर, अनिल विज की बातों को कई बार मस्खरे तौर पर भी ले लिया जाता है, वो मजाकिया अंदाज में कुछ भी कह जाते हैं। लेकिन जिस विषय पर आपके साथ इस वीडियो में मैं हूं, वो दोस्तों इससे अलग हट करके और वो कांग्रेस की राजनीति को खासकर लेकर है। हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अंदर मैंने आपको अपने वीडियोस में कई बार बताया भी है, आपसे बात शेयर की है कि अब की बार कांग्रेस आला कमान rahulgandhi, mallikarjunkharge अब की बार बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक कह सकते हैं उसको, या बड़ी ऑपरेशन के मूड में है। haryanacongress कमेटी के अंदर आमूल चूल परिवर्तन का मूड शायद बनाए हुए हैं rahulgandhi. और इसकी बानगी भर है कि हरियाणा प्रदेश कांग्रेस का सह प्रभारी जिस प्रकार गुपचुप तरीके से बिना किसी शोर शराबे के ऐलान के जितेंद्र बघेल को लगाया गया और एक बैठक वो ले चुके हैं, उसके बाद से ये संदेश साफ है कि अब की बार कांग्रेस पार्टी के अंदर खासकर संगठनात्मक जो बदलाव होंगे वो सीधे आला कमान करेगा, सीधे आला कमान से होंगे। हालांकि आप कह सकते हैं कि नियुक्तियां तो हमेशा आला कमान किया करता है, ये बात ठीक भी है कि नियुक्तियां हमेशा आला कमान किया करता है, लेकिन जिस प्रकार से खासकर हरियाणा चुनाव परिणाम और उससे पहले हरियाणा को लेकर कांग्रेस आला कमान जिस तरह से गुपचुप कह लें, खामोश कह लें, किंकर्तव्य विमूढ़ कह लें या मूक दर्शक कह लें बना हुआ था, अब वो सब कुछ नहीं है। अगर मैं आपको बताऊं तो जो कांग्रेस के जो नज़दीकी सूत्र बता रहे हैं, दस साल तक जो हरियाणा प्रदेश के अंदर कांग्रेस का संगठन नहीं बन पाया था, अब की बार कांग्रेस की प्लानिंग कुछ ऐसी है कि संगठन का ढांचा शुरू से ही, यानी कि जैसे ही संगठनात्मक गतिविधियां शुरू होंगी, नया प्रदेश अध्यक्ष मिलेगा। आप ये तो बात तय मान करके चलिए कि हरियाणा प्रदेश के अंदर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी Udai bhan और कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी deepakbabaria का जाना लगभग लगभग तय है। वो दिन और वो घड़ी का इंतजार है, वो दिन घड़ी कब होगी, क्या वो विधानसभा सेशन से पहले होगी या विधानसभा के सत्र के बाद होगी, ये जरूर तय है कि इन दोनों नेताओं को कांग्रेस आला कमान कोई और नई जिम्मेदारी देगा, कम से कम इस जिम्मेदारी से मुक्त करने जा रहा है। और आप कुछ यूं भी समझ सकते हैं कि जो हार का जो ठीकरा होता है वो कहीं ना कहीं फोड़ा जाता है। इसी प्रकार संगठन की जो मैं आपसे बात कर रहा था कि संगठन बनाने को लेकर के आप इस बात को मान करके चलिए दोस्तों कि पूरे हरियाणा प्रदेश के अंदर खासकर भूपेंद्र सिंह हुड्डा गुट से संबंधित जो भी लोग हैं, चाहे खुद भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, चाहे दीपेंद्र हुड्डा हैं, चाहे Udai bhan हैं, चाहे करण सिंह दलाल हैं, चाहे और तमाम कई नेता हैं, वो सभी लोग आरोप लगा रहे हैं सरकारी व्यवस्था, ईवीएम, अधिकारियों पर तमाम आरोप लगा रहे हैं। लेकिन कांग्रेस आला कमान, खासकर rahulgandhi और mallikarjunkharge, प्रियंका गांधी वाड्रा और जो तमाम संगठनात्मक काम देखते हैं ऊपर के नेता, उनका मानना है कि कांग्रेस की आपसी फूट, कांग्रेस का संगठन ना होना, इकाइयां ना बनना, ये बहुत बड़ा कारण रहा। आपको मैं बताता चलूं कि चुनाव से पहले भी कई बार कांग्रेस आला कमान rahulgandhi ने निर्देश दिए थे, संदेश दिया था कुमारी सैलजा और चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा को कि जो आपकी आपसी लड़ाई है, जो आपकी आपसी गुटबाजी है, इसको कहीं साइड रखें और पार्टी संगठन को ठीक से चलाएं। लेकिन क्योंकि लगता ऐसा रहा चुनाव के दौरान तक भी, चुनाव परिणाम से पहले तक भी, कि जैसे भूपेंद्र सिंह हुड्डा और उनकी टीम को एक तरह से फ्री हैंड दिया हुआ था कांग्रेस आला कमान ने कि वो अपने हिसाब से सब करते रहें। कांग्रेस आला कमान के लोग तो सिर्फ दिखावे भर को कुछ बोलते थे। अब चुनाव परिणाम के बाद में जब जीती हुई बाजी उन्हें लगता है कि हार गए, तो फिर इसलिए मैं आपको बता रहा था कि बड़े ऑपरेशन के मूड में है rahulgandhi. अब चर्चाएं कुछ ऐसी हैं कि जिस कांग्रेस का संगठनात्मक ढांचा 10 साल नहीं बना था, जो हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी का संगठन 10 साल नहीं बन पाया था, जिसके लिए तमाम प्रदेश अध्यक्ष रहे, चाहे वो अशोक तंवर प्रदेश अध्यक्ष रहे, चाहे कुमारी सैलजा प्रदेश अध्यक्ष रही, चाहे फिर चौधरी Udai bhan प्रदेश अध्यक्ष बने, जो एक दूसरे नेता पर ठीकरा फोड़ते रहे। आप ध्यान करें, 2 दिन पहले तो चौधरी Udai bhan ने सीधे सीधे ठीकरा फोड़ दिया deepakbabaria पर भी कि संगठन deepakbabaria ने नहीं बनने दिया। उन्होंने कहा कि वो तो संगठन को लेकर के जो उनका होमवर्क होता था वो deepakbabaria तक पहुंचाते थे, लेकिन deepakbabaria उसे आला कमान के पास नहीं भेजते थे। मैं इसलिए कह रहा था कि जब जीत होती है तो जीत में सबका साझा होता है और जब हार होती है तो हार किसी और पर डाली जाती है हमेशा। इसलिए मैंने आपसे कई वीडियोस में ये भी कहा कि ये पहला मौका है जब कांग्रेस के किसी भी बड़े नेता ने हार की नैतिक जिम्मेदारी नहीं ली। खैर, अब जो बात चल रही है वो ये है कि हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी का नया प्रदेश अध्यक्ष, नया प्रदेश प्रभारी और संभवतः नया सीएलपी लीडर यानी कि अपोजिशन नेता, जो अभी तक चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे पिछले विधानसभा के अंदर विपक्ष के नेता, अभी तक प्रदेश अध्यक्ष चौधरी Udai bhan चले आ रहे हैं, अभी तक प्रदेश प्रभारी deepakbabaria हैं। कम से कम इन तीन प्रमुख प्रमुख पदों पर निश्चित तौर पर बहुत जल्दी बदलाव हो सकता है। नज़र इस बात पर रहेगी कि सीएलपी लीडर क्या विधानसभा चुनाव विधानसभा अधिवेशन से पहले मिल जाएगा, क्योंकि 13 नवंबर से विधानसभा का सत्र है और अगर ऐसा हुआ तो एक ये भी अचंभे की बात होगी कि जनता ने जिस पार्टी को विपक्ष में बैठने का मैंडेट दिया कांग्रेस पार्टी को, वो विपक्ष के नेता विहीन विधानसभा के अंदर रहेगी, यानी कि उनका कोई चेहरा मोहरा नहीं होगा। दूसरी बात जो मैं आपको बता रहा था कांग्रेस के संगठन की, तो एक विशेष सूत्र बता रहे हैं, विशेष जानकारी के अनुसार अब की बार कांग्रेस आला कमान कोई बड़ी बात नहीं है कि प्रदेश अध्यक्ष की नियुक्ति बाद में करे, उससे पहले ब्लॉक और जिलों के अध्यक्ष की नियुक्ति करे। मैं आपको बताता चलूं कि ये बदलाव एक बार पहले भी यूथ कांग्रेस के अंदर हुआ, rahulgandhi ने किया। पूरे न केवल हरियाणा बल्कि पूरे देश के अंदर जो यूथ कांग्रेस के जो पदाधिकारी चुने जाते थे उनका बाकायदा चुनाव होता था। पहले ब्लॉक का प्रेसिडेंट चुना गया, फिर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट चुना गया, फिर स्टेट का प्रेसिडेंट चुना गया। इसके साथ साथ महासचिव भी ऐसे ही चुने जाते थे। तो क्या कांग्रेस के अंदर जो उसका बड़ा मुख्य संगठन है, जो मेन बॉडी है, उसके अंदर भी अब की बार क्या rahulgandhi कोई नया प्रयोग भी कर सकते हैं? क्योंकि जो चर्चाएं हैं वो कुछ ऐसी हैं कि rahulgandhi और mallikarjunkharge चाहते हैं कि प्रदेश अध्यक्ष अब की बार जो भी हो, जिसको भी जिम्मेदारी दी जाए, उसके साथ ही साथ जिला और ब्लॉक स्तर तक संगठन तैयार कर लिया जाए। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या कांग्रेस, कांग्रेस की मेन बॉडी के अंदर भी जिस प्रकार यूथ कांग्रेस का चुनाव हुआ करता था, कुछ उसी दिशा में काम कर सकती है? आपको क्या लगता है कि कांग्रेस की जो प्रदेश के अंदर विधानसभा चुनाव में हार हुई, उसको लेकर के उससे सबक लेते हुए कांग्रेस आला कमान हरियाणा के अंदर कुछ कड़वे फैसले भी ले सकता है? और आपको क्या लगता है कि क्या Udai bhan और deepakbabaria प्रदेश अध्यक्ष और प्रदेश प्रभारी, क्या ये दोनों रह सकते हैं और या फिर बहुत जल्दी इनकी छुट्टी हो सकती है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।